हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप सब स्वस्थ और मस्त होंगे। आज बेटा हम आपकी नाइन्थ क्लास की गणित की वर्कशीट नंबर इकहत्तर करने वाले हैं, जो कि 18 जनवरी के लिए। इसमें बेटा हम शुरू करने वाले हैं आज नया चैप्टर रचनाएँ, जो कि आपके एनसीईआरटी का ग्यारहवां चैप्टर है। ठीक है, आवश्यक पूर्व ज्ञान, रेखाखंड व त्रिभुज की समझ। बच्चों, एक रेखाखंड व लंब समद्विभाजक खींचने के लिए हम रेखाखंड के दोनों अंत्य बिंदुओं से रेखाखंड की लंबाई के आधे से अधिक लंबाई की त्रिज्या लेकर रेखाखंड के दोनों ओर एक दूसरे को परिच्छेद करते हुए चाप लगाते हैं। ये चाप एक दूसरे को जिन बिंदुओं पर परिच्छेद करते हैं उन्हें मिलाने पर दिए हुए रेखाखंड का लंब समद्विभाजक प्राप्त होता है। समझ रहे हैं आप कि सबसे पहले हम रेखाखंड खींचते हैं और किसी भी रेखाखंड का लंब समद्विभाजक उसको दो बराबर भागों में विभाजित करने के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक रेखाखंड खींचा, जो भी जिस जितने सेंटीमीटर का भी दस सेंटीमीटर पाँच सेंटीमीटर उतने का रेखाखंड खींच के इसको दो बराबर भागों में बांटना है। तो जब ए बी को दो बराबर भागों में मुझे बांटना है, लंब समद्विभाजक मुझे इसका करना है, तो मैं जितना ए बी है ए पे रखूँगा प्रकार की नोक, और जितना भी ए बी है उसमें आधे से ज़्यादा दूरी भर लूँगा प्रकार में, और ए पे रख के एक आर्क ऊपर लगाऊँगा और एक आर्क नीचे, दूरी उतनी रखूँगा प्रकार में, बी पे रखूँगा प्रकार की नोक, एक ऊपर और एक नीचे, जहाँ पर भी कटेगा उसी को क्या कर दूँगा मैं, मिला दूँगा, और इस तरह से हमारा ये लंब समद्विभाजक हो जाएगा। ठीक है, देखते हैं, यही उन्होंने समझाने की कोशिश की है। देखिए उदाहरण से समझते हैं हम। कहता है नौ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, पहला उदाहरण है। कहता है नौ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखाखंड खींचकर उसका लंब समद्विभाजक खींचना है हमको। ठीक है, एक रेखाखंड ए बी कितना खींचा, नौ पॉइंट पाँच। ठीक है, नौ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर खींच के लेंगे आप स्केल से नाप कर, फुट्टे से नाप कर। दूसरे पॉइंट में क्या करेंगे, ए और बी को केंद्र मानकर और नौ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या के आधे से अधिक त्रिज्या लेकर, ए और बी को केंद्र मानकर और नौ पॉइंट पाँच जितना भी उसमें आधे से अधिक त्रिज्या लेकर प्रकार में एक आर्क ऊपर लगाएँगे, एक आर्क नीचे। ठीक है, ये ऐसे बी पे रखेंगे, एक आर्क ऊपर एक आर्क नीचे, जहां भी कटा उसको क्या कर देंगे हम, मिला देंगे। बिंदुओं सी और डी को मिला, दोनों चाहे एक दूसरे को प्रतिच्छेद करते हैं सी और डी पर। ठीक है, जहां काटेंगे उनको सी और डी कह दिया, सी और डी को मिला देंगे। सी डी जो है रेखाखंड ए बी का लंब समद्विभाजक है। ठीक है, तो जैसे जैसे बताया गया अच्छे से सुन लेंगे और फिर करेंगे। कहता बच्चों आप जानते हैं कि त्रिभुज की तीन भुजाएं व तीन कोण होते हैं? बिल्कुल जानते हैं जी। एक त्रिभुज की रचना करने के लिए हमें निम्नलिखित माप समूह में से कोई एक पता होना चाहिए। अगर हम त्रिभुज बनाना चाहते हैं या तो हमें त्रिभुज की तीनों भुजा पता हो, तब हम त्रिभुज बना पातेंगे, बना पाते हैं। या दो भुजाएँ और एक उनके बीच का कोण, जो दो भुजा दे रखे हैं उनके बीच का कोण पता होना चाहिए, तब हम त्रिभुज बना सकते हैं। या फिर दो कोण और उनके बीच की एक भुजा पता होनी चाहिए, तब हम कोण पता बना सकते हैं। या फिर समकोण त्रिभुज के लिए कर्ण और एक भुजा हमें पता होनी चाहिए। कहता आइए इसे एक उदाहरण से समझते हैं। कहता पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले समबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए। समबाहु त्रिभुज हम जानते हैं इसकी तीनों भुजा बराबर होती है, तो तीनों भुजा पाँच पॉइंट पाँच है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर की रेखा खींच लेंगे, उसको बी सी कुछ भी नाम दे देंगे आधार को। उस आधार को क्या करेंगे फिर बी को केंद्र मानेंगे और सी को केंद्र मानेंगे, और प्रकार में पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर दूरी भरकर एक चाप बी से लगा देंगे, बी पर रखेंगे पर इधर लग जाएगा, जब सी से लगाएँगे तो इधर लग जाएगा। जहाँ काटेंगे उनको क्या कर देंगे, ए और सी से मिला देंगे, ए और ए बी और ए सी को मिला देंगे। इस तरह से आपका त्रिभुज ए बी सी बन जाएगा। यही देखिए बनाया बताया उन्होंने। कहता समबाहु त्रिभुज की सभी भुजाएँ बराबर होती हैं, इसलिए समबाहु त्रिभुज में ए बी सी में ए बी बराबर बी सी बराबर सी ए कितना होगा, पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर ही होगा। पहले पॉइंट में हम क्या करेंगे, पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखाखंड बी सी खींचा, खींच लिया, ठीक है। उसके बाद बी और सी को केंद्र मानकर पाँच पॉइंट पाँच सेंटीमीटर त्रिज्या के दो चाप खींचिए, दो चाप एक इधर से एक इधर से, जो परस्पर एक दूसरे को ए पर प्रतिच्छेद करते हैं। बिंदु ए को यानी कि काटते हैं, बिंदु ए को बिंदु बी से और ए को बिंदु सी से मिलाइए, ए को बी से और ए को सी से मिला दीजिए। इस प्रकार आपको त्रिभुज ए बी सी प्राप्त हो जाएगा। ठीक है जी। अब आप प्रयास कीजिए, कहता है आपको प्रयास करने, कुछ क्वेश्चन उसने दिए हैं हमको। तो पहला क्वेश्चन ही देखते हैं हम। कहता है त्रिभुज पी क्यू आर की रचना करनी है, जिसमें पी क्यू दे रखा चार सेंटीमीटर, क्यू आर है तीन पॉइंट पाँच और पी आर है चार सेंटीमीटर। यह किस प्रकार का त्रिभुज है? यह समद्विबाहु त्रिभुज है, क्योंकि इसमें दो भुजाएँ क्या हैं, बराबर है, चार चार सेंटीमीटर। ठीक है, तो बनाएँगे कैसे, रचना करनी है पहले तो इसकी। तो सबसे पहले हम जो क्यू आर है वो खींच लेते हैं। खींचने को कोई भी सक, खींच सकते हैं, लेकिन चाप एक ही बार चार सेंटीमीटर नापनी पड़ेगी क्योंकि दोनों बराबर हैं, इसलिए हम क्या कर रहे हैं, क्यू आर खींच रहे हैं। सबसे पहले हमने ये देखिए <clears throat> क्यू आर कितने सेंटीमीटर खींच ली, तीन पॉइंट पाँच। उसके बाद हम प्रकार में चार सेंटीमीटर दूरी भरेंगे क्योंकि जो बाकी दो भुजाएं हैं चार चार सेंटीमीटर की, पी क्यू और पी आर। तो क्यू पर रखेंगे प्रकार की नोक और एक आर्क लगा देंगे ऊपर, और फिर आर पे रखेंगे एक आर्क लगा देंगे, जहां पे भी कटेगा उसे क्या नाम दे देंगे आप, पी। और आप क्या कर देंगे, पी क्यू और पी आर को मिला देंगे, पी क्यू और पी आर को मिला देंगे तो इस तरह से आपका त्रिभुज बन जाएगा। ये आपका चार सेंटीमीटर, ये भी आपका कितना, चार सेंटीमीटर। ठीक है बेटा, और आधार आपका है तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो क्या कहता है। कहता है दस पॉइंट तीन सेंटीमीटर लंबाई का एक रेखाखंड खींचकर उसका लंब समद्विभाजक खींचिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, दस पॉइंट तीन सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींच लेंगे, ठीक है।
ये हमने रेखाखंड खींच लिया दस पॉइंट तीन सेंटीमीटर का। उसके बाद प्रकार में दूरी पर ए और बी को केंद्र मानेंगे और जितनी ए बी रेखाखंड है उसका आधे से ज़्यादा दूरी भर लेंगे प्रकार में और एक आर को ऊपर लगाएँगे ए से और एक नीचे। इसी तरह से बी पे रखेंगे प्रकार के एक ऊपर और एक नीचे। जहाँ पर भी कटेंगे उनको क्या कर देंगे, मिला देंगे। इस तरह से देखिए, इस तरह से आपका ये बन जाएगा। ठीक है बेटा, तो इस तरह से आपका क्वेश्चन ये हो जाएगा। ये आने आपने जो लंबाई खींची है तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर की रेखा आपने ये दस पॉइंट तीन सेंटीमीटर की रेखा आपने खींची है और उसी का लंब समद्विभाजक आपने किया है। ठीक है बेटा, ओके बेटा, ये जो हाँ इन्होंने काटा उसको क्या नाम दे दिया हमने, एम नाम दे दिया। इस तरह से आपका दूसरा क्वेश्चन हो जाएगा। अब देखते हैं तीसरा क्वेश्चन कहता है चार पॉइंट तीन सेंटीमीटर भुजा वाले समबाहु त्रिभुज। समबाहु त्रिभुज के बारे में हम जानते हैं सारी भुजा उसकी बराबर होती है। तो सबसे पहले हम चार पॉइंट तीन सेंटीमीटर का एक आधार खींच लेंगे, बेस खींच लिया। फिर चार सेंटीमीटर दूरी, चार पॉइंट तीन सेंटीमीटर दूरी प्रकार में भरेंगे। ए पे रखेंगे प्रकार के नोक और पेंसिल से ऊपर चाप लगा देंगे। बी पे रखेंगे प्रकार के नोक, एक चाप ऊपर लगा देंगे। जहाँ काटा उसको क्या नाम दे देंगे, सी। और ए को सी से और ए को बी को सी से क्या कर देंगे, मिला देंगे। जिस तरह से हमने मिला दिया ये, तो इस तरह से हमारा त्रिभुज समबाहु त्रिभुज बन गया, जिसकी तीनों भुजा कितनी है, चार पॉइंट तीन सेंटीमीटर, चार पॉइंट तीन सेंटीमीटर। ठीक है बेटा, तो मिलते हैं आपसे, वर्कशीट आपकी पूरी होगी, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।